Hello kids, today we will learn about different types of houses, यानी हमारे घर। कौन कौन किस किस प्रकार के घर में रहता है, चलिए आज इस विषय में जानते हैं। Let's start. Our houses यानी हमारे घर। O U R H O U S E S houses हमारे घर। Cave, C A V E cave, cave यानी गुफाएं। पुराने समय में या कह सकते हैं हम स्टोन एज में लोग गुफाओं में रहा करते थे, जो कि आदि मानव हुआ करते थे। ऋषि मुनि भी गुफाओं में रहे हैं और विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और जानवर भी गुफाओं में रहते थे। Next one is palm leaf hut, palm की पत्तियों से बनी हुई झोपड़ी। ये झोपड़ियाँ अक्सर गांव में पाई जाती हैं और ये घास फूस से और पत्तियों से बनी हुई होती हैं। इसकी छत भी पत्तियों से बनी होती है। स्टिल्ट हाउस, स्टिल्ट हाउस ये एक प्रकार के ज़मीन की सतह से ऊपर रहने योग्य घर होते हैं। ये ऐसे इलाकों में बनाए जाते हैं जहां बाढ़ का संकट अत्यधिक आता है, जैसे कि असम, नागालैंड, मिजोरम। ये है igloo, I G L double O, igloo यानी बर्फ़ में रहने योग्य घर, ऐसे घर जो बर्फ़ के इलाकों में बनाए जाते हैं। Next one is caravan, C A R A V A N S, caravans और मोबाइल हाउसेस, चलता फिरता घर। ये इस प्रकार के घर होते हैं जो कहीं भी कभी भी लिए लाए ले जाए जा सकते हैं एज अ ट्रैवलर और travelling purposes houses. Tent house, T E N T tent, H O U S E house, तंबू का घर। जैसे कि कई जगह आपने देखा होगा जिनके पास छत भी नहीं होती है वो टेंट बनाकर ऐसे हाउसेस में रहते हैं। मूवेबल हाउसेस, ऐसे प्रकार के हाउसेस जिन्हें प्रतिदिन शिफ्ट करा जाता हो, वैसे हाउसेस मूवेबल हाउसेस कहलाते हैं। टेंट, ये बच्चों के खेलने में भी प्रयोग होता है और कैंपिंग और पिकनिक में भी। टिम्बर हट, टिम्बर यानी लकड़ी, टिम्बर एक लकड़ी का नाम होता है। ये लकड़ी के घर होते हैं, इन्हें टिम्बर हट्स कहा जाता है। Next one is cement hut, ऐसी झोपड़ी जिसके लिंटर सीमेंट की टीनों से बने होते हैं और सीमेंटेड होते हैं, वह सीमेंट की झोपड़ियाँ कहलाती हैं। Next one is stone houses. Mostly stone houses हमें पहाड़ों पे देखने को मिलते हैं जहाँ पर पत्थर का प्रयोग होता है। पत्थर से बने घर को स्टोन हाउसेस कहा जाता है। Flat houses, F L A T flat, H O U S E S houses, flat houses एक कमरे वाला घर। मोस्टली इस प्रकार के घर तो हमें देखने को मिलते ही रहते हैं।
और next one is house boat. House boat यानी नाव का घर। ऐसे घर जो नाव में बनाए जाते हों वह नाव घर कहलाते हैं। ये मोस्टली कश्मीर में पाए जाते हैं। कश्मीर में अनेक प्रकार की हाउस बोट्स होती हैं। मल्टी रेसिडेंस यानी बड़ा घर। ऐसा घर जिसमें बहुत से कमरे हों वो मल्टी रेसिडेंट कहलाता है। डबल स्टोरी हाउसेज यानी डबल स्टोरी बिल्डिंग और मल्टी स्टोरेज हाउसेज यानी बहुत सारे घर एक ही जगह पर बहुत सारे फ्लैट्स होते हैं, वो मल्टी स्टोरेज हाउसेज कहलाते हैं, जहाँ पे चार से पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस इस प्रकार के घर मिलते हैं हमें देखने को। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को Like, सब्सक्राइब, शेयर करें। Thanks for watching.